जानते हैं वाग्भट ऋषि जी, जिन्होंने हमारी Ayurveda की किताब अष्टांग हृदय लिखी थी आज से हजारों साल पहले, उनके बताए गए तरीके से चूना, यानी कि जो आपको पान की दुकान में सफ़ेद रंग का चूना मिलता है, उसके साथ में दालचीनी का अगर आप प्रयोग करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे होते हैं, कितनी मात्रा में प्रयोग करना है, कौन से समय पर प्रयोग करना है, सुबह खाली पेट खाना है, रात को सोते समय इसका सेवन करना है, और अपनी बॉडी की प्रकृति के अनुसार अगर वात पित्त या कफ इनमें से कोई भी ज़्यादा प्रकृति रहती है उसके अनुसार वाग्भट ऋषि जी के द्वारा बताई गई बातें जानेंगे। जी हाँ डियर Friends, मैं हूँ Dr. Seema Gupta, एक Ayurvedic Doctor. और अगर आप सुबह उठकर खाली पेट या फिर दिन को या फिर रात को सोते समय दालचीनी का चूने के साथ प्रयोग करते हैं तो उसके फायदे जानते हैं। तो, तो सबसे पहले जानते हैं वात प्रकृति के लोगों के बारे में। अगर आपकी वात प्रकृति बिगड़ गई हो तो ध्यान रखें कि आपको चूने और दालचीनी का सुबह उठकर खाली पेट सेवन करना है। ना आपको दिन में सेवन करना है, ना रात को सोते समय सेवन करना है। सुबह खाली पेट सेवन करना है। बच्चा, बूढ़ा, जवान, किसी भी उम्र का व्यक्ति इसका सेवन कर सकता है, कोई भी नुकसान नहीं होता। बस एक ही एक्सेप्शन होता है कि जिनको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम हो चुकी है, यानी कि जिनको पथरी की प्रॉब्लम हो चुकी है, उनको चूने का प्रयोग बिल्कुल भी गलती से नहीं करना चाहिए। ये और भी ज़्यादा दर्द पैदा कर सकता है। इसके अलावा कोई भी इसका कोई नुकसान नहीं होता। सभी उम्र के हर टाइप के व्यक्ति इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। Friends, चावल का जितना दाना होता है इतना आपको चूना लेना है और साथ में दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा लेना है। इतनी मात्रा में आप चाहें तो हफ्ते में दो से तीन बार, यानी कि एक एक दिन छोड़ के अगर प्रयोग करते हैं तो कैल्शियम की कमी, यानी कि अगर आपके जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, कमर पीठ में दर्द रहता है, शरीर के अंदर एनर्जी नहीं रहती, स्फूर्ति नहीं रहती, चुस्ती फुर्ती नहीं रहती आपकी बॉडी के अंदर, तो ये उपाय एक से दो हफ्ते के भीतर भीतर उसको दोबारा लाने में मदद करता है, बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से। बस ध्यान रखें कि कुछ प्राणायाम होते हैं, जैसे कि अनुलोम विलोम प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम। अगर आप साथ में इन दोनों प्राणायाम को भी करते हैं तो आपको और बेहतरीन ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। तो अब अगर आपकी पित्त और कफ प्रकृति बिगड़ गई है तो आपको रात को सोते समय चूने और दालचीनी का प्रयोग करना है। सबसे पहले तो ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा, सर्दी खांसी जुकाम नहीं होने देता। तो कितनी मात्रा में सेवन करना है, चूना एक चावल के दाने की जितना ही लेना है और दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा लेना है। अगर आपका चेहरा पीला पड़ गया है तो इसका मतलब है कि आपको खून की कमी है। तो अपनी बॉडी के अनुसार, यानी कि अगर आपको वात की प्रॉब्लम रहती है, पित्त की प्रॉब्लम रहती है या फिर कफ की प्रॉब्लम है, उसके अनुसार सुबह खाली पेट या फिर रात को सोते समय आपको चूने और दालचीनी का प्रयोग अवश्य करना है, एक एक दिन छोड़कर। दोनों ही हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाते हैं।
एक हफ्ते के भीतर भीतर जिनको सात आठ हीमोग्लोबिन रहता है वो तेरह से चौदह तक हो जाता है। साथ ही जिनको प्लेटलेट्स की कमी रहती है उसको भी बढ़ाने में ये बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मदद करता है। दस दिन के अंदर प्लेटलेट्स भी लगभग डबल हो जाते हैं। अगर आपके चेहरे पर ग्लो नहीं रहती, आप गोरापन पाना चाहते हैं, नेचुरल ग्लो पाना चाहते हैं, तो आपको सुबह के खाली पेट सबसे पहले तो अपनी लाइफस्टाइल को सही करके हल्का गुनगुना पानी पीना चाहिए। फिर चावल के दाने जितना चूना लें और साथ में दालचीनी का अवश्य प्रयोग करना चाहिए। और हरी सब्जियों और फल यानी कि सिक्सटी परसेंट जो आपका भोजन रहता है वो कच्चे फॉर्म में रहना चाहिए। ड्राई फ्रूट्स स्प्राउट साथ में अगर आप चाहें तो सेवन कर सकते हैं। हरी सब्जियां जो सीजनली अवेलेबल होती हैं, फ्रूट्स जो सीजनली अवेलेबल होते हैं, वो भी आपको साथ में सेवन करना चाहिए और दालचीनी और चूने का अवश्य ही प्रयोग करना चाहिए। आपको अपनी बॉडी टाइप के अनुसार पित्त प्रकृति और कफ प्रकृति है तो रात को प्रयोग करें दालचीनी और चूने का, और वात प्रकृति है तो सुबह खाली पेट इसका प्रयोग करें। ध्यान रखें, जिनको किडनी स्टोन की प्रॉब्लम है, पथरी की समस्या है, उनको इसका प्रयोग बिल्कुल भी गलती से भी नहीं करना है। इसके अलावा अगर आपको या फिर आपके घर में किसी को भी, आपके माता पिता को, आपके नाना नानी, दादा दादी को हाई बीपी यानी कि हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, तो अपनी बॉडी की प्रकृति के अनुसार, वात पित्त कफ के अनुसार आप दालचीनी और चूने का प्रयोग करते हैं तो ये आपके ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने में बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बेहतरीन तरीके से एक दो दिन के भीतर ही मदद करते हैं। तो जिनको हाई बीपी की प्रॉब्लम रहती है, खासकर दालचीनी का, तो उनको अवश्य सेवन करना चाहिए। दालचीनी का काढ़ा बनाकर आप सेवन कर सकते हैं, बीच में इलायची डालकर या फिर चाय पत्ती के साथ में भी सेवन कर सकते हैं। अगर आप दालचीनी और चूने का एक साथ सुबह के समय खाली पेट या फिर रात को सोते समय अपनी बॉडी के प्रकृति के अनुसार सेवन करते हैं, तो अगर आपको कब्ज़ की समस्या रहती है, खाया पिया अगर आपके शरीर में नहीं लगता, पाचन क्रिया अगर आपकी अच्छे से काम नहीं करती है, तो ये मिश्रण आपके कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बेटर वर्क करने में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से मदद करता है। तो Friends, बताए गए तरीके से चूने और दालचीनी का प्रयोग करें और इसका फ़ायदा उठाएं। Thank you.